तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आपके मोबाइल में स्लो इंटरनेट की प्रॉब्लम आ रही है तो कैसे उसकी स्पीड को इंक्रीज कर सकते हैं, सब आपको आगे बताऊंगा। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट यार सबसे पहले आपको मिले। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ कमाल के जो फीचर है उसके बारे में बताने वाला हूँ, कैसे आप अपने मोबाइल के Internet Speed को तेज कर पाएंगे। तो उसके लिए सबसे पहले मैं ले जा रहा हूँ आपको पहले तो स्पीड टेस्ट के अंदर, पहले बिफोर टेस्ट कराऊंगा फिर आपको उसके बाद टेस्ट कराऊंगा कंफर्म होने के बाद, मतलब एक बार सेटिंग जो मैं बताऊंगा उसको करने के बाद फिर आपको टेस्ट कराऊंगा। तो आप देख सकते हैं अभी मैं यहाँ पर चेक कर रहा हूँ, मेरे पास अभी आप देख सकते हैं जियो का फाइव जी चला रहा हूँ और उसी को <coughs> यहाँ पर अपन टेस्टिंग कर रहे हैं। तो फिलहाल यहाँ की जो स्पीड आ रही है टू हंड्रेड नाइन्टी या थ्री हंड्रेड कुछ के आसपास आपको दिख रही होगी, अभी आपको आ रही है थ्री एट्टी थ्री की स्पीड आ रही है। डाउनलोडिंग और अपलोड देखेंगे, अपलोड की आप स्पीड देख सकते हैं। अब बात करें सेटिंग की, जो मैं आपको बताने वाला हूँ, उन सेटिंग को अगर आप करेंगे तो आपकी स्पीड में काफी ज्यादा फर्क पड़ेगा। तो सबसे पहले आपको चले जाना है अपने कोई से भी एक ब्राउजर पे चले जाना है, किसी भी एक ब्राउजर पे चले जाना है, यहाँ जाना है सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी पे, एंड then वहां पर जाना है क्लियर ब्राउजिंग डाटा पे। वहां जाने के बाद आपको एडवांस में चले जाना है एंड ऑल टाइम पे सेलेक्ट कर लेना है। ऑल टाइम सेलेक्ट करने के बाद सारी चीजें आपको दिख रही होंगी, कुकिंग डाटा, कैच इमेजेस, इन सबको आपको मेनली करना है और इसको यहाँ पर क्लियर डेटा पे क्लिक कर देना है। यहाँ जैसे ही आप अगर क्लियर डेटा पे क्लिक करेंगे सारी डिटेल यहाँ से हट जाएगी। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद आपको अपने मोबाइल का यहाँ पर नेट को बंद कर देना है। नेट को बंद करने के बाद आपको जाना है वापस यहाँ पर सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे जाने के बाद आपको जाना है, अब यहाँ पर नीचे की तरफ आएंगे, सेटिंग्स पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर जनरल एंड सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे, यहाँ पर जाना है जनरल मैनेजमेंट में। जनरल मैनेजमेंट में जाने के बाद आपको मिलेगा यहाँ पर रीसेट वाला ऑप्शन, देन रीसेट वाले ऑप्शन पे जाना है, देन जाएंगे रीसेट मोबाइल नेटवर्क सेटिंग। तो रीसेट मोबाइल नेटवर्क सेटिंग करना है और यहाँ पर रीसेट सेटिंग पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड डालना पड़ेगा, जो भी आपका पासवर्ड है। पासवर्ड डालने के बाद आपको यहाँ पर रीसेट सेटिंग पे क्लिक कर देना है। अब ये रीसेट हो गया है। रीसेट होने के बाद अब आपको एक चीज़ और करनी है, वापस बाहर जाना है, कनेक्शन पे जाना है। यहाँ पर कनेक्शन में जाने के बाद आपको जाना है मोबाइल नेटवर्क्स पे, एंड देन जाना है यहाँ पर आपको एक्सेस पॉइंट नेम्स पे, एंड देन आपको यहाँ पर रीसेट टू डिफॉल्ट पे कर देना है। अब सब कुछ कर लिया और एक बार अपने मोबाइल को फ्लाइट मोड को ऑन करके और यहाँ ऑन करके ऑफ कर देना है, ठीक है। अब जैसे ये नेटवर्क आ चुके हैं, अब आपके अब जाके आप अगर अपना स्पीड टेस्ट करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा आपको अंतर लगेगा, पहले से ज़्यादा आपको यहाँ पर फ़र्क लगेगा। जैसे कि मैं अब तो आप आप देख सकते हैं बैट आपको स्पीड यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा फ़र्क पड़ गया है। जब आपने इसको एक बार सेटिंग करी और उसके बाद स्पीड में कितना ज़्यादा फ़र्क पड़ा है। पहले 300 कुछ की स्पीड थी, अब यहाँ पर 400 कुछ की स्पीड आ रही है। आप देख सकते हैं यहाँ पर स्पीड में और यहाँ अपलोडिंग वाली स्पीड में दोनों में आपको यहाँ पर फ़र्क दिख रहा होगा। तो आप इसको ट्राई करेंगे तो डेफिनेटली आपको इसका रिजल्ट पॉजिटिव मिलने वाला है। तो आप इसको रिजल्ट ट्राई करके देखना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपका इससे सोल्यूशन हुआ या नहीं हुआ, हुआ तो ये कहाँ तक हुआ, सब आप मुझे बताना। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो थैंक यू सो मच.
दोस्तों, उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक जरूर करें, और अगर आपको लगता है कुछ कमी मेरे वीडियो में तो डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर डायरेक्टली इंस्टाग्राम या फेसबुक पे डीएम करके ही पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज़, अगर आप अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो, और हो सके तो मुझे व्हाट्सएप पर भी फॉलो कर लेना ताकि ऐसी नई अपडेट है सबसे पहले आपको मिले। तो थैंक यू.